नमस्कार सर, मैं Chhabi Yadav एक आर्किटेक्ट हूँ और Noida में रहती हूँ। सर, मैं MyGov तब से फॉलो कर रही हूँ जब से ये लॉन्च हुआ है और मेरा सौभाग्य है कि इसके माध्यम से मैं आप तक अपनी बात पहुँचा पा रही हूँ। मेरा सवाल संगठन और वॉलंटियर के बारे में है। मेरे हिसाब से MyGov एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है हम सब वॉलंटियर्स के लिए और क्योंकि आप स्वयं एक कार्यकर्ता रहे हैं, इसलिए मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि आपके अनुसार एक अच्छे वॉलंटियर या कार्यकर्ता में क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए? कृपया अपने कार्यकर्ता वाले दिनों के कुछ अनुभव हमारे साथ शेयर करें। इसके अलावा आपने अपने ऐप में भी वॉलंटियर्स के लिए बहुत स्कोप रखा हुआ है। इस ऐप का आपको आइडिया कैसे आया और इससे आप क्या खुद इस्तेमाल करते हैं?
छवि ने पूछा कि वॉलंटियरिज्म, देखिए भारत में सामाजिक काम करना ये हमारे संस्कारों में, हमारी विरासत है। कोई भी संकट आया होगा तो आप देखते होंगे लोग पहुँच जाते हैं, कुछ न कुछ करते हैं। तो भारत में समाज सेवा ये कोई सिखानी नहीं पड़ती है, उसके कोई क्लास नहीं लेने पड़ते हैं, ये हमारे स्वभाव में होती है। समस्या ये है कि इन दिनों समाज सेवा के साथ मेरा क्या ये जुड़ गया है। सचमुच में आप कल्पना करिए कि बाबा साहब आंबेडकर शिक्षा दीक्षा पाकर के इतने बड़े व्यक्ति बने। भारत में दलित होने के कारण उनको बहुत सारे अपमान सहने पड़ते थे। विदेशों में उनके लिए मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा, पदवी सब कुछ मौजूद था। लेकिन ये बाबा साहब अंबेडकर का सेवा भाव देखिए कि वो सारी अच्छाइयों को छोड़ करके यहाँ अपमानित होऊँगा भले हो जाऊँगा, लेकिन जाकर के हिंदुस्तान में ही काम करूँगा, ये है प्रेरणा। और वो आए। महात्मा गांधी बैरिस्टर थे, छोड़ छाड़ करके आ गए। सरदार वल्लभ भाई पटेल बैरिस्टर थे, बहुत कुछ कमा धमा सकते थे, पढ़ाई की, छोड़ दिया, आ गए। वीर सावरकर बैरिस्टर थे, बहुत बड़ी संभावनाएँ थी, छोड़ दिया, आ गए। अंडमान की जेलों में जिंदगी गुजार दी, जवानी खपा दी, आ गए। अनगिनत ऐसे लोग हैं जिन्होंने देश के लिए कुछ न कुछ छोड़ा है।
स्वयंसेवी संगठन सेवा भाव से हमारे भीतर एक स्पार्क होना चाहिए। हम कुछ नहीं कर सकते, हमारे रहने के नजदीक में कोई गवर्नमेंट स्कूल है, कभी आधा घंटा जाए तो सही, पूछे तो सही उन बच्चों को, धीरे धीरे आपका मन लगेगा, चलो भाई इन दस बच्चों को मैं दम है, वो टीचर तो नहीं पढ़ाता मैं पढ़ाऊंगा। आप स्वयं से संगठन हो गए। कोई बड़े संगठन की जरूरत नहीं होती है, बहुत बड़े डोनेशन की जरूरत नहीं होती है, बहुत बड़े इंस्टीट्यूशन बनाने की जरूरत नहीं होती है, बस तय करे कि मुझे कुछ करना है। मैं कभी-कभी ये जो गौरक्षा के नाम पर कुछ लोग अपनी दुकानें खोल करके बैठ गए हैं, मुझे इतना गुस्सा आता है। गौ भक्त अलग है, गौ सेवक अलग है। पुराने जमाने आपने देखा होगा कि बादशाह और राजाओं की लड़ाई होती थी, तो बादशाह क्या करते थे, अपनी लड़ाई की फौज के आगे गाय रखते थे। राजा को परेशानी होती थी कि लड़ाई में अगर हम शस्त्रों का वार करेंगे तो गाय मर जाएगी, तो पाप लगेगा, और इसी उलझन में वो हार जाते थे। और वो भी बड़ी चालाकी से गाय रखते हैं। मैंने देखा है कि कुछ लोग जो पूरी रात एंटी सोशल एक्टिविटी करते हैं, कुछ लोग, लेकिन दिन में गौरक्षक का चोला पहन लेते हैं। मैं राज्य सरकारों को अनुरोध करता हूं कि ऐसे जो स्वयंसेवी निकले हैं, अपने आप को बड़ा गौरक्षक मानते हैं, उनका जरा डोजियर तैयार करो। 70-80% ऐसे निकलेंगे जो ऐसे गोरख धंधे करते हैं जो समाज स्वीकार नहीं करता है, लेकिन अपनी उस बुराइयों को से बचने के लिए ये गौरक्षा का चोला पहन करके निकलते हैं। और सचमुच में, सचमुच में वो गौ सेवक है, तो मैं उनसे आग्रह करता हूं, एक काम कीजिए, सबसे ज्यादा गायें कत्ल के कारण मरती नहीं है, प्लास्टिक खाने से मरती है। आपको जानकर के हैरानी होगी जी, गाय कूड़े कचड़े में प्लास्टिक खा जाती है और उसका परिणाम होता है कि गाय मर जाती है। मैं जब गुजरात में था तो मैं कैटल हेल्थ कैंप लगाता था, पशुओं के हेल्थ कैंप लगाता था, बड़े-बड़े कैंप लगाता था, और उसमें मैं ऐसी गायों के बीमारी को उनके ऑपरेशन करवाता था।
एक बार मैं एक इस कार्यक्रम में गया, एक गाय उसके पेट में से दो बाल्टी से भी ज्यादा प्लास्टिक निकाला पेट में से काट करके। अब ये जो समाज सेवा करना चाहते हैं, कम से कम गाय को प्लास्टिक खाना बंद करवा दे और प्लास्टिक लोगों को फेंकना बंद करवा दे तो भी बहुत बड़ी गौ सेवा होगी। और इसलिए स्वयं सेवी संगठन, स्वयं सेवा, ये औरों को प्रताड़ित करने के लिए नहीं होती है, औरों को दबाने के लिए नहीं होती है। एक समर्पण चाहिए, करुणा चाहिए, त्याग चाहिए, बलिदान चाहिए, तब जाकर के सेवा होती है। और इसलिए अगर हम सब कुछ न कुछ समाज के लिए करें, कभी हमने हमारे यहाँ अखबार बांटने वाले को पूछा नहीं होगा कि भाई क्या करते हो, बच्चे कितने हैं, क्या पढ़, नहीं पूछा होगा। दूध देने आता है घर पे, थैली रख करके चला जाता है, कभी नहीं पूछा होगा। पोस्टमैन आता है, डाक दे जा जाता है, कभी पूछा नहीं होगा क्या है भाई। कभी तो अपनों के आसपास जो सामान्य जीवन जीने वाले, उनको पूछो तो सही कि भाई क्या हाल है तेरा, तेरे बच्चे की पढ़ाई क्या है। आप देखिए, सेवा करने के लिए प्रधानमंत्री के भाषण की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपके बगल में खड़े हुए इंसान, उसका जवाब ही आपको कुछ करने की प्रेरणा दे देगा। और अगर ये आपने कर लिया, मुझे विश्वास है कि आप देश की भलाई के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं।